इस क्वेश्चन में दिया है कि ए जो है काम को अकेले 200 दिन में और बी जो है सेम काम को 100 दिन में कर सकता है। तीन दिन का एक साइकिल है, पहले दिन दोनों एक साथ, दूसरे दिन ए अकेला, तीसरे दिन बी अकेला काम करता है। ये साइकिल कंटिन्यू होगा जब तक काम कंप्लीट ना हो जाए। तो बताना है कि काम कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा। कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से देखेंगे। यहाँ पे ए हो गया, यहाँ पे बी हो गया। ए करेगा 200 दिन, बी करेगा 100 दिन। टोटल काम हम दोनों का एलसीएम ले लेते हैं, कितना आ गया 200। ए का एफिशिएंसी एक हो गया, बी का एफिशिएंसी दो हो गया। तो एक होगा ए प्लस बी, एक है ए, दूसरा है बी। पहले दिन ए प्लस बी काम करेगा तीन यूनिट, दूसरे दिन एक यूनिट, फिर तीसरे दिन दो यूनिट। यही काम हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं। तो आप बताइए थ्री डेज में कितना काम हो गया? थ्री डेज में सिक्स यूनिट काम हुआ है। हमें जाना कहाँ है? दो सौ। तो दो सौ जा, जाने के लिए क्या करेंगे, छः से तीस, एक सौ अस्सी हो जाएगा, बत्तीस, तैंतीस, तैंतीस नहीं तो पहले थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। थर्टी थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो वन नाइन्टी एट आ जाएगा। वन नाइन्टी एट काम होने में नाइन्टी नाइन डेज लग गए। बचा कितना काम है? दो काम बचा है। तो देखिए नाइन्टी नाइन डेज तो लगा। सौवें दिन कौन आएगा? तो बोलेंगे सौवां दिन जो है, क्योंकि साइकिल कंप्लीट हो गया है तो साइकिल की शुरुआत ए एंड बी करेंगे। दो यूनिट काम करना है और इनकी एफिशिएंसी तीन है, तो क्या हम बोल पाएंगे ninety nine whole two by three days लगेगा काम को कंप्लीट करने में। बोलेंगे गुरु बात तो सही है, तो सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर वन।